नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel AB tech में। आज है 6 दिसंबर 2021 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें जो आज के प्रमुख समाचार पत्रों पर छाई हुई हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे हम लोग RO ARO exam की, जो कल लोक सेवा आयोग द्वारा कंडक्ट कराया गया। उसके पेपर के बारे में यहाँ पर दिया गया है कि किस तरीके का पेपर आया, क्या यहाँ पर उपस्थिति रेट प्रतिशत रहा। देखिए लिखा है RO ARO प्रारंभिक परीक्षा में आधे से कम रही उपस्थिति, यूपीपीएससी ने बदला पेपर का पैटर्न, कम पूछे गए परंपरागत सवाल। तो यहाँ पर जो उपस्थिति रही है वो 50% से कम देखने को मिली है और सामान्य दिन के जो प्रश्न रहे थोड़ा सा टफ थे, लेकिन हिंदी के प्रश्न थे जो आसान थे। यहाँ पर सामान्य दिन के कुछ प्रश्न दिए गए, इनको आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए प्रयागराज के बारे में बताया गया कि यहाँ पर RO ARO में सबसे ज़्यादा उपस्थिति देखने को मिली है। तो कुल मिलाकर के देखें तो यहाँ पर तीन सौ सैंतीस पदों पर भर्तियाँ हो रही थी, बारह सौ चौदह परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। उसमें ओवरऑल जो उपस्थिति रही है वो उनचास दशमलव एक जीरो परसेंट उपस्थिति दर्ज हुई है। अगली अपडेट यहाँ पर UPTET पेपर लीक मामले को लेकर के डेली नए के नए खुलासे यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। देखिए लिखा है, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा का प्रश्न पत्र छापने के मामले में लापरवाही दर लापरवाही हुई। बेसिक शिक्षा विभाग द्वारा जिस व्यक्ति को तेरह करोड़ रुपए में पेपर छापने का ठेका दिया गया था उसकी कोई अपनी प्रेस ही नहीं है। जिस पते पर ठेका दिया गया था वो वहाँ बियर का गोदाम चल रहा है। उसके द्वारा दिल्ली की दो, नोएडा की एक और कलकत्ता की एक प्रेस को ठेका दिया गया। जांच में पुष्टि हुई है कि इन चारों प्रेसों में से किसी ने कभी भी किसी परीक्षा का कोई पेपर नहीं छापा था। इनकी जांच एसटीएफ की टीमें कर चुकी हैं, ठीक है। तो ये हाल है, यानी जो उनको अनुभव ही नहीं है परीक्षा के पेपर छापने का, उनको यहाँ पर जो है पेपर छापने का ठेका दिया गया। और दोस्तों यहाँ पर लिखा है कि अगर सब कुछ ठीक ठाक रहता तब भी पेपर कराना बहुत ही चुनौतीपूर्ण था। देखिए यहाँ पर इसके बारे में दिया गया पेपर लीक नहीं होता तो भी मुश्किल था टीटी करवाना, क्योंकि यहाँ पर एक मानक दिया गया कि जो भी परीक्षा केंद्र होता है वहाँ पर जितने विद्यार्थी अलॉट होते हैं, जितने बच्चों का पेपर होता है, उससे दस परसेंट पेपर अधिक भेजे जाते हैं ताकि जैसे कुछ पेपर में खामियां होती हैं तो उनको रिप्लेस किया जा सके। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि इसका पालन ही नहीं किया गया किसी में। देखिए यहाँ पर लिखा है कि प्रयागराज में एक सेंटर में मात्र तीन चार सौ पचास अभ्यर्थियों में सिर्फ चार सौ आठ पेपर ही वहाँ पर मिले। तो इस तरीके से जो पैकेजिंग की गई थी वो भी सही नहीं की गई थी, तो इस वजह से पेपर हो पाना संभव ही नहीं था। और जब पेपर को ट्रक द्वारा लाया गया उसमें ऐसे अनुभवहीन व्यक्ति को भेजा गया, इसने सबके सामने ही बता दिया कि कहाँ पर से पेपर आया है और किस एजेंसी से पेपर आया है। यानी ये सब सारी चीज़ें पब्लिकली प्रेस में गोपनीय रखी जाती है, लेकिन उसके बाद भी ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
अब इस जांच को जो है अभी तक एसटीएफ कर रही थी, अब इस जांच को एसआईटी को सौंपने, सौंप दिया गया है। देखिए लिखा है जांच प्रक्रिया में पारदर्शी बनाए रखने के लिए किया गया फैसला, एसआईटी को पर्चा लीक की जांच। ठीक है, तो यहाँ पर मामला एसआईटी के पास चला गया। अब एसआईटी अपनी यहाँ पर जांच करेगी, देखना ये होता है क्या होता है अब आगे। ठीक है, और सबसे बड़ी बात दोस्तों यहाँ पर कि जो पेपर लीक का मास्टरमाइंड है उसको अब तक गिरफ्तार नहीं किया गया है, और जो ही अन्य चार एजेंसियां जहाँ पर पेपर वास्तविक रूप से छपा उनके मालिकों को भी गिरफ्तार किया गया है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में आप लोग जानते हैं, अभ्यर्थियों का लगातार धरना प्रदर्शन चल रहा है लखनऊ में, और ये अभ्यर्थी चाह रहे हैं कि बाईस हज़ार सीटें जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ की है उसमें उनहत्तर हज़ार में जोड़ दी जाएँ। तो अलग अलग इसमें देखिए नेताओं ने अपना अपना तरीके से बोला है कि लिखा है रिक्तियां भी हैं, योग्य अभ्यर्थी भी हैं, तो भर्तियां क्यों नहीं हैं, ये बात कही है वरुण गांधी ने। लिखा है चाहे किसानों की समस्या हो या फिर गन्ना मूल्य का मुद्दा हो, सांसद वरुण गांधी अपनी सरकार पर हवा सवाल करने का कोई मौका नहीं चूक रहे हैं। रेलवे में ग्रुप डी की भर्ती में हो रही देरी को लेकर के उन्होंने पहला ट्वीट इसी महीने बृहस्पतिवार को किया था, दूसरा ट्वीट रविवार को किया गया। आप लोग जानते होंगे वरुण गांधी को हाल ही में अभी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के युवाओं पर लाठियां चार्ज हुई, ठीक है, उसी के बारे में यहाँ पर उन्होंने बोला कि जब सीट भी बाईस हज़ार हैं, योग्य अभ्यर्थी भी उपलब्ध हैं, तो फिर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में इन सीटों को क्यों नहीं जोड़ा जा रहा है, ये कहा है राहुल वरुण गांधी ने। आप लोग जानते होंगे वरुण गांधी को अच्छे से। वहीं पर राहुल गांधी का कहना है कि लखनऊ लाठीचार्ज पर पीड़ितों से राहुल बोले राहुल, जब भाजपा मांगने आए वोट तो याद रखना ये चीज़ें। चलिए बात कर लेते हैं दरोगा भर्ती को लेकर के। लिखा दिसंबर अंत तक परिणाम घोषित करने की तैयारी। प्रदेश पुलिस में दरोगा के साढ़े नौ हज़ार पदों पर होने वाली भर्ती प्रक्रिया को विधानसभा चुनाव से पहले पूरा करने की तैयारी है। इसके लिए यूपी पुलिस भर्ती और प्रोन्नति बोर्ड ने दिसंबर के अंत तक परीक्षा परिणाम जारी करने का लक्ष्य रखा है। बोर्ड के एक अधिकारी ने बताया कि दिसंबर में नतीजे घोषित होने के बाद जनवरी के दूसरे सप्ताह से अभिलेखों का सत्यापन और शारीरिक परीक्षण करा लिया जाएगा। सब कुछ ठीक ठाक रहा तो समय तय समय में ही भर्ती प्रक्रिया को पूरा कर लिया जाएगा। ठीक है, आप लोग जानते हैं इसकी लिखित परीक्षा संपन्न हो चुकी है। बारह नवंबर से दो दिसंबर के बीच इसकी परीक्षा संपन्न हुई है और आपको जो रिजल्ट है दिसंबर के अंत तक जारी करने की तैयारी है। बात करेंगे TGT PGT के बारे में। यहाँ पर देखिए अपडेट है, लिखा है एक वर्ष भटकने के बाद तैनाती का रास्ता साफ है। अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में एक साल से अधिक समय से तैनाती के लिए भटक रहे चयनित शिक्षकों को आखिर राहत मिल गई। टीजीटी और पीजीटी 2016 में उनचास शिक्षकों को विद्यालय आवंटन करते हुए समायोजन का आदेश जारी कर दिया गया है। रिक्त पदों का सत्यापन कराए बगैर चयनित शिक्षकों को विद्यालय आवंटित कर दिए जाने से वे तैनाती के लिए भटक रहे थे। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने पिछले साल विभिन्न विषयों के परिणाम जारी किए थे। सत्यापन कराए बिना विद्यालय आवंटित कर दिए जाने से कई चयनितों को बालिका विद्यालय मिल गए थे, तो कई को अल्पसंख्यक स्कूल आवंटित किए गए थे।
ऐसे में अभ्यर्थी जब नियुक्ति के लिए पहुंचे तो उन्हें विद्यालयों से खाली हाथ लौटा दिया गया। अभ्यर्थियों ने माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड, स्कूल प्रबंधन, जिला विद्या निरीक्षक और अन्य संबंधित कार्यालयों के चक्कर लगाए। तैनाती के लिए एक साल से भटक रहे अभ्यर्थी अब यहाँ पर उनको जो है वो समायोजन का आदेश जारी किया गया। अठारह प्रवक्ताएं और इकतीस टीजीटी शिक्षक हैं जिनका समायोजन का आदेश जारी किया गया है। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर रोजगार मुद्दे को लेकर के अपडेट है, लिखा है रोजगार के मुद्दे पर निर्णायक आंदोलन की तैयारी। रोजगार के मुद्दे पर सिविल लाइंस में पत्थर गिरजाघर चौराहे के पास युवा मंच के बैनर तले प्रतियोगी छात्रों का आंदोलन छियानवे दिन भी जारी रहा। तय हुआ कि सात दिसंबर को इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छात्र संघ भवन में बैठक आयोजित की जाएगी, जिसमें निर्णायक आंदोलन की रूपरेखा जो है तय की जाएगी। इस मौके पर कई सारे अभ्यर्थी थे। तो कुल मिलाकर के एक निर्णायक बड़ा आंदोलन करने की तैयारी यहाँ पर चल रही है। अब देखना ये होगा कि क्या ये आंदोलन सफल रहता है, कितने अभ्यर्थी यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हैं और आगे की क्या उनकी प्लानिंग रहती है। पीएचडी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए एक बड़ी खबर है, देखिए यहाँ पर दी गई है, लिखा है कि अब पीएचडी में प्रवेश के लिए नेट अनिवार्य। पीएचडी में प्रवेश तथा उच्च शिक्षा के प्राध्यापक की नौकरी आसान नहीं रही। यूजीसी की ओर से नए सत्र से पीएचडी में प्रवेश के लिए राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा यानी नेट को अनिवार्य कर दिया गया है। ऐसे में जहां पीएचडी में प्रवेश लेना कठिन होगा, वहीं बगैर नेट उत्तीर्ण पीएचडी कर रहे शोधार्थियों के लिए मुश्किलें भी बढ़ेंगी। हालांकि यूजीसी के इस फैसले से उच्च शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के आसार जताए जा रहे हैं। उच्च शिक्षा में किसी भी विषय पर पीएचडी करने के लिए अब तक सिर्फ संबंधित विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षा उत्तीर्ण करनी अनिवार्य थी। इसके बाद विश्वविद्यालय प्रबंधन की ओर से सीटों के सापेक्ष काउंसलिंग के बाद संबंधित शोधार्थी को रिक्त सीट आवंटित कर दी जाती थी। हालांकि नेट और जेआरएफ परीक्षा उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को इसका लाभ अधिमान अंकों के तौर पर सिर्फ नौकरी में ही मिलता था। यही कारण था कि उच्च शिक्षा में लगातार युवाओं ने पीएचडी में प्रवेश लेना शुरू कर दिया। लेकिन अब यहाँ पर बताया जा रहा है कि नेट जो अभ्यर्थी क्वालिफाई होंगे वही पीएचडी में एडमिशन ले पाएंगे। दोस्तों ये हो गई आज की सारी अपडेट। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।